Friends welcome to my channel. मैं को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं सभी लेटेस्ट पे पाने के लिए जुड़े हमारे साथ। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए हम एक और डिपार्टमेंट के बारे में आज हम जो है कि चर्चा करने वाले हैं। और ये डिपार्टमेंट जो है कि एक तरह से देखा जाए तो कई सारे जो है कि विंग्स हैं इनके अपने अलग अलग, और इसका जो है कि अपना एक पूरा एक अलग सेटअप तैयार किया गया है पूरा इस मतलब इस सेंट्रल गवर्नमेंट के सिस्टम में। तो हम इस डिपार्टमेंट के बारे में आज हम आपको बताते हैं। ये डिपार्टमेंट है आपके जो कंट्रोलर ऑफ डिफेंस अकाउंट हो गया यहाँ पर, फिर ये आपका principal controller of defence account pension हो गया, फिर उसी तरह controller general communication accounts post करके आप ऐसा जो है कि डिपार्टमेंट एलोकेशन आप लोग का हुआ होगा। ऐसा ऐसा अलग अलग रीजन में जो है कि अलग अलग मतलब सेटअप अगर देखा जाए तो सब एक ही है, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो सेटअप आता है वो सीजीए के अंतर्गत आता है, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। उसी में उसका अलग अलग विंग है, किसी का डिफेंस का अलग विंग हो गया तो उसमें डिफेंस का आ, बाकी जो जितने उनके ऑफिसेस होते हैं उनका पूरा जो कंट्रोल होता है। उसके बाद उसमें एक अलग विंग हो गया, पेंशन के लिए अलग हो गया। जैसे कि आप देखिए पेंशन का इलाहाबाद में जो आपका सेंट्रल रीजन है उसमें जो है कि आपका जो है कि अलग से ये पूरा विंग बना हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह से अलग अलग जो है कि ऑफिसेस जो है कि इसके अंदर कंट्रोल में आते हैं, ठीक है। और और भी जितने डिपार्टमेंट है उसके वीडियो हम बना रहे हैं, आप लोग की जितने भी रिक्वेस्ट आ रहे हैं उस पर भी हम वीडियो बना रहे हैं। हम कोशिश करेंगे कि जितने भी डिपार्टमेंट्स होंगे उनका जो है कि हम शायद वीडियो बना पाएंगे। आप लोग जो है कि लिखते रहिए कौन कौन सा डिपार्टमेंट आपको चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने लगभग लगभग मतलब 25-30 से ऊपर जो है कि वीडियोस बना दिए हैं। फिर भी अगर कुछ वैसे इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट होंगे जिन पर जो है कि आ, हम खोज पाएंगे, चीज़ों को समझ पाएंगे, तो हम उसको लेकर ज़रूर आ जाएंगे, ठीक है। इसके लिए आप लोग परेशान मत होइएगा। कोशिश है हमारी कि लगभग लगभग जितने भी डिपार्टमेंट के जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास मेरे पास होंगे हम आपको जो है कि प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। आप लोग कमेंट्स में लिखते रहिए, थोड़ा सा आपको सब्र करना पड़ेगा, बस हम यही आपसे गुजारिश करते हैं, थोड़ा सा वक्त दीजिए, हम आप लोग तक पहुंच पाएंगे, ठीक है। तो मोटा मोटी इस डिपार्टमेंट के बारे में आपको बता दिया है। और ये अब अब एक और क्वेश्चन होगा बहुत सारे लोग, एक्चुअली ये सेटअप क्या है? सेटअप ये ऐसा है कि ये जो ऑफिस का वर्क है, ये जितने ऑफिसेस हैं मतलब इंडिया में जितने भी ऑफिसेस वर्क कर रहे हैं उनका यह है कि पूरा मतलब कंट्रोलिंग अथॉरिटी होता है। मतलब कंट्रोलिंग का मतलब ये हुआ कि जितने भी अकाउंटिंग्स वगैरह, जितने भी आ, मतलब ट्रांजैक्शन या आपका पेंशन हो गया, सैलरी हो गया, लीव हो गया, जितना कुछ है सबको वो एक फाइनली वो यहाँ से चेक होता है। जैसे कि आप किसी ऑफिस से सैलरी बन के आया या कुछ भी बन के आया तो फाइनली जो है यहाँ तक पहुँचता है और ये लोग बारीकी से चीज़ों को देखते हैं, कहीं कोई गड़बड़ी नहीं है, कोई मिस्टेक नहीं है, सब कुछ ठीक है। और ये रिपोर्ट जो है कि ऊपर जो है कि जो इनका मेन ऑफिसेस है जो दिल्ली में हेडक्वार्टर्स होता है उसको जो है कि वो रिपोर्ट करते हैं। तो मोटा मोटी इनका काम ही रहता है कि देख रेख करना कि डिपार्टमेंट्स में क्या एक्टिविटी चल रही है, सब कुछ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो ओवरऑल यही इनका मोटा मोटी वर्क है और सब के सब मोटा मोटी इसमें आते ही हैं। अब आपको बता दें ये सारा डिपार्टमेंट सबको सीडीए हो गया, PCDA हो गया, CGCA हो गया, DAD हो गया, डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट, जो इसमें एक चेन्नई से भी इसका जो है कि आपका आया था, इसका ज्वाइनिंग लेटर इसमें आ चुका है। और भी लोगों का आएगा, धीरे धीरे टाइम लगेगा उसमें, आपको आएगा, सब सभी लोग का ज्वाइनिंग आ जाएगा थोड़ा वक्त के साथ साथ। तो जॉब प्रोफाइल तो ये बिल्कुल ऑफिशियल वर्क ही है, कंप्लीटली ऑफिशियल वर्क है। और उसमें आप मान के चलिए कि स्टाफ्स की आजकल के डेट में बहुत ज़्यादा क्राइसिस है, तो आपको मोटा मोटी जितने भी बहुत सारे लोग इस डिपार्टमेंट वर्क कर रहे हैं तो उनको भी जो है कि टेबल वर्क दे दिया जाता है, कुछ कुछ उसको फाइल वगैरह मेंटेन करने के लिए या कुछ टाइप करने के लिए या कुछ भी जो है कि उनको दे दिया जा रहा है। क्योंकि देखिए शॉर्टेज जो है कि हर डिपार्टमेंट में, ये बात आप मान के चलिए, ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं है जहाँ पर आपको जो है कि फुल स्ट्रेंथ में <clears throat> work हो रहा है। कहीं भी आप चले जाइए तो वहाँ पर वो भी काम हो सकता है, जेरोक्स वगैरह करना, उसके बाद प्रिंट वगैरह देना, डॉक्यूमेंट इधर ये डिस्पैच करना, करवाना, ये सारा चीज़ जो है कि आपको मोटा मोटी इसमें करना पड़ सकता है। ठीक है, सैलरी तो ऑलरेडी हमने बता ही चुका है। सैलरी इसमें जो है सेवन सीपीसी में आपका अट्ठारह हजार अठारह सौ ग्रेड पे अब लेवल वन हो गया है, लेवल टू उन्नीस सौ हो गया है, लेवल थ्री दो हज़ार ग्रेड पे हो गया, लेवल फोर आपका चौबीस सौ, अट्ठाईस सौ, इस तरह से लेवल इसमें जो है कि बांट दिया गया, लेवल वन लेवल टू। तो आपका मेट्रोपॉलिटन सिटी में थर्टी प्लस के आसपास आप मान के चलिए एक रेशियो लगा के कि आपको जो है कि बन जाएगा। उसी तरह क्लास वाई सिटी जो है, जो थोड़ा सा उससे मतलब मेट्रोपॉलिटन सिटी, मेट्रोपॉलिटन तो मुश्किल से दस बारह ही हैं बस, उसके बाद तो सब नॉर्मल ही सिटीज़ हैं। तो उसमें थोड़ा सा कुछ थोड़ा दो चार पाँच हज़ार का डिफरेंस होगा। और उससे भी नीचे है, जैसे कोई डिस्ट्रिक्ट है इस तरह का अगर ऑफिसेज होता है तो उसमें भी थोड़ा दो तीन और मतलब उसमें जो है कि थोड़ा सा डिफरेंस होगा। वैसे इसका ऑफिसेज ज़्यादा आपको एक्स और वाई सिटीज़ में ही मिलेगा मैक्सिमम। एक्स और वाई सिटीज़ के अलावा नॉर्मल सिटीज़ में इसके ऑफिसेज बहुत कम ही आपको दिखने को मिलेंगे।
ऑफिस ड्यूटी आवर वही आपका नाइन टू फाइव या टेन टू सिक्स, जहाँ भी जो भी सिस्टम है, मंडे टू फ्राइडे ही आपका जो है कि इसमें वर्क है। वर्कलोड उतना नहीं है क्योंकि यहाँ तो ये पूरा जो है कि आपका जो अकाउंट्स वगैरह का वर्क है तो इसमें थोड़ा बहुत वर्क रहेगा आपके लिए, लेकिन उतना भी आपको प्रेशर यहाँ पर नहीं रहेगा। अब आइए Promotion की बात करते हैं, जो सबसे ज़्यादा लोगों को बेहतर अभी लगेगा देखने के भी उससे। देखिए Promotion के लिहाज से हम इस डिपार्टमेंट के बारे में बता देते हैं। इस डिपार्टमेंट Promotion बहुत ज़बरदस्त है, नो डाउट। अगर कोई आपके जान पहचान में भी अगर होंगे तो आप पता कर सकते हैं। इस डिपार्टमेंट के Promotion, सी ए जी सी जी ए का Promotion, कैग हो गया, फिर आपका इनकम टैक्स हो गया, इस सब जो जितने सारे डिपार्टमेंट्स हैं, जितने मोस्टली अगर देखा जाए तो देखा जाता है तो लगभग मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर है। ये लोग भी फाइनेंस के ही अंदर आते हैं, ये भी डिपार्टमेंट फाइनेंस का ही है, एक विंग अलग अलग हो जाता है। सिविल अकाउंट्स इसका जो है कि ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम रखा गया है। पूरा पीओ, इसको पीओ सेटअप करते हैं। अगर आप जाइएगा ऑफिसेस में तो आपको पता चल जाएगा पीओ क्या होता है, प्रिंसिपल अकाउंट्स ऑफिस होता है। Promotion इसमें बहुत ज़बरदस्त है, एकदम टाइम बैनर में Promotion है, डिपार्टमेंटल एग्जाम है, बहुत ज़बरदस्त है। आप चाहे तो एलडीसी में प्रमोट होने के बाद डायरेक्ट डबल ए जो आप जानते हैं सीजीएल की सबसे टॉप मोस्ट आपकी जो है कि पोस्ट होती है फोर एट ग्रेड पे की, आ, ये ग्रुप बी ग्रुप बी है, गैजेटेड पोस्ट है, ठीक है। और इसमें जो है कि आपका Promotion टाइम बैनर में होता है। डिपार्टमेंटल एग्जाम इसमें कम हमेशा जो है कि कंटिन्यू होते रहता है। और वो एग्जाम होता है कि इसमें एलडीसी से डबल ओ बनने के लिए एस ए एस करके होता है, उसके बारे में हम आगे हम आपको बता देते हैं, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा झलकी हम दिखा देते हैं कैसे कैसे इसमें क्या है। तो जैसे एलडीसी जैसे आप बनने के लिए आपको जो है कि कम से कम इसमें जो है कि आपको पचासी प्रतिशत जो इसमें जो एलडीसी की जो सीट भरी जाती है वो आपको जो है कि एसएससी के द्वारा भरी जाती है, ठीक है। दस परसेंट में जो है कि वैसे लोग को भर्ती किया जाता है जो लगातार रेगुलर सर्विस में थ्री इयर्स सर्विस है और उनको डिपार्टमेंटल एग्जाम देने के लिए उनको बोला जाता है। आप थ्री इयर्स रेगुलर सर्विस कर लेते हैं, उसके बाद अगर डिपार्टमेंटल एग्जाम में अपीयर हो जाते हैं तो आपका जो है कि Promotion हो जाएगा। हाँ, एक और चीज़ है कि यहाँ पर कभी-कभी जो है कि एग्जाम वगैरह कभी-कभी डिले होता है। आप देखिए ना, एसएससी वगैरह का ही एग्जाम कभी डिले हो जाता है, कभी किसी का कभी किसी का। तो इसमें भी कुछ ऐसा ही है, इसमें भी कभी-कभी एग्जाम जो है कभी-कभी डिले हो जाता है। ये सुनने को मिलता है कि अब मान चले कि इस साल होना था तो इस साल नहीं हो कि एक साल बाद हो गया, ऐसा कुछ होगा। ये थोड़ा सा उसमें केस है, लेकिन एग्जाम वगैरह होता है और प्रॉपर प्रॉपर आपको हम बता रहे हैं कि Promotion के यहाँ पर जो है कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
इसके बाद एलडीसी के बाद यहाँ पर सीधे आपको अकाउंटेंट बनाया जाता है। टू फोर का यहाँ पर जो है कि पोस्ट नहीं है, यूडीसी का पोस्ट इसमें आपका नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि ये पूरा जो है डिपार्टमेंट अकाउंटिंग डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पर auditor, auditor, senior auditor, accounts officer यही सब चलता है, इसीलिए यहाँ पर यूडीसी की कोई आपको पोस्ट ही नहीं है। तो यहाँ पर देखिए फिर जो, जो आपका टू एट ग्रेड पे में है ऑडिटर होगा, तो उसमें भी आपको क्या करना है कि जो लोग एलडीसी हो जाते हैं तो इसमें सत्तर प्रतिशत जो है कि एसएससी के द्वारा भरा जाता है, यही सीजीएल से आता है। ऑडिटर पोस्ट जो आप देखते होंगे सीजीएल से ही आपको जो है कि इसमें दिया जाता है। उसके बाद पच्चीस प्रतिशत जो है पोस्ट वो आपको Promotion में जो है कि सीनियरिटी बेसिस पर होता है। सीनियरिटी मतलब जैसे कि कोई आदमी एलडीसी में अगर आठ साल छः साल काम कर लिए तो उनको डायरेक्ट मिल जाएगा। और एक होता है कि मतलब पाँच प्रतिशत जो है कि डिपार्टमेंटल एग्जाम, मतलब डिपार्टमेंटल एग्जाम से भी जा सकते हैं और सीनियरिटी बेसिस पर भी आप जा सकते हैं, दोनों स्तर जा सकते हैं। लेकिन फर्क क्या है कि डिपार्टमेंटल एग्जाम अगर देते हैं आप तो तुरंत चले जाइएगा, लेकिन सीनियरिटी में क्या होता है कि जब आपका सिक्स ईयर या सेवन ईयर्स जब तक आप कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक आपका जो है कि Promotion नहीं होगा। बस यही है इसमें, आप इसको समझ सकते हैं। वही आपका जो है कि आपका जो है कि वो पूरा जो है कि आपका सर्विस रिकॉर्ड में है, कितना कितना साल का जाता है नहीं जाता है, वही इसमें जो है कि ओवरऑल आपका रहता है। वही पाँच साल छः साल सात साल ऐसा ही करके कुछ कुछ इसमें जो है कि आपका होता है। उसके बाद आपको जो है कि इसमें नेक्स्ट Promotion होता है। उसके बाद टू एट के बाद इसका नेक्स्ट Promotion होता है सीनियर ऑडिटर। ये मोस्टली ओनली प्रमोशनल पोस्ट है, इसका कोई वैकेंसी जो है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट्स नहीं है, ओनली जो है कि प्रमोशनल है, प्रोन्नति द्वारा हंड्रेड परसेंट जो है कि Promotion है, ठीक है। तो सीनियर ऑडिटर आपकी फोर टू ग्रेड पे हो गई। और इसमें जो है कि ऐसे जो ऑडिटर होते हैं जो थ्री इयर्स रेगुलर सर्विस कर लेते हैं उनको जो है कि जो एक, एक डिपार्टमेंटल जो है एग्जाम्स वगैरह के द्वारा उनको जो है कि डिपार्टमेंटल एग्जाम दे के वो आप डायरेक्ट जो है कि आप प्रमोट हो जाते हैं डायरेक्ट। यहाँ पर कोई मतलब प्रकार का आपको रेस्ट्रिक्शन वगैरह इधर नहीं है, ठीक है। उसी तरह आप देखिए डबल ओ की जो मेन सबसे पोस्ट है फोर एट ग्रेड पे की है, जो आप जानते हैं कि सीजीएल की सबसे टॉप मोस्ट पोस्ट में काउंटिंग में आती है। तो यहाँ पर ही एक एग्जाम होता है, ये भी पोस्ट Promotion भी है और आपका जो है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से भी आता है, दोनों स्तर से आता है। तो इसमें एक एग्जाम्स होते हैं, आपको हम थोड़ा दिखा देते हैं उस एग्जाम्स का, उसको एस ए एस एग्जाम है, हाँ जो ऐसे लोग होते हैं, इसका नाम है सबऑर्डिनेट अकाउंट सर्विस एग्जामिनेशन, ठीक है। ये एग्जाम जो है कि आपको देना पड़ता है। यही एग्जाम होता है जिसमें कि आप देते हैं। ये एग्जाम थोड़ा टफ होता है, इसके बारे में लोग बताते हैं कि टफ होता है। आठ पेपर का लगभग ये पूरा एग्जाम होता है। और इसमें ऐसा है कि जब एलडीसी आप बन जाते हैं, एलडीसी का थ्री और फोर इयर्स लगभग सर्विस जो लोग कंप्लीट फोर इयर्स के आसपास या थ्री इयर्स के लमसम यही कुछ है, जब सर्विस आप कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद आप डायरेक्ट इस एग्जाम को अपीयर कर सकते हैं। और अगर आप इस एग्जाम को निकाल लेते हैं तो आप समझ लीजिए सीधे वन नाइन से फोर एट तक पहुंच जाते हैं। डायरेक्ट डायरेक्ट आप वन वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड यानी एलडीसी से डायरेक्ट आप डबल ओ बन सकते हैं। अब आप सोच लीजिए ये डिपार्टमेंट कितना ज़बरदस्त आपको Promotion देता है। अगर देखा जाए तो इतना ज़बरदस्त Promotion तो आपको इनकम टैक्स में भी नहीं, क्योंकि इस डिपार्टमेंट में है कि एग्जाम वगैरह होता है प्रॉपर टाइम से ही होता है। कभी कभी होता है डिले हो जाता है, कभी रिजल्ट में डिले हो जाता है, वो तो नॉर्मल है, आपकी एसएससी रेलवे सब बैंक की भी होती है। लेकिन इसमें जो है कि चीज़ें जो है कि प्रॉपर वे में होती है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और आपको इसके लिए काफ़ी पढ़ना पड़ता है। ये जो आपको डायरेक्ट हम वन नाइन से जो एलडीसी से चीज़ें डबल ए जो बता रहे हैं, ये इतना आसान नहीं है, ये काफ़ी कठिन एग्जाम होता है। ये पेपर आठ पेपर टोटल इसमें सुनने में आता है कि होता है, और काफ़ी ईयरली ईयरली इसका एग्जाम होता है। और ज़्यादा सीट्स तो होते नहीं है, उसी हिसाब से जो है कि जितने उसमें वैकेंट्स होते हैं या जितने जितने रिक्रूटमेंट की वहाँ ज़रूरत होती है, क्योंकि उसका कोटा होता है, Promotion का कोटा अलग होता है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का कोटा अलग होता है, सबका कोटा अलग होता है। तो जो उस प्रमोशनल कोटे में होंगे उनका ही डिपार्टमेंटल एग्जाम होके अलग अलग विभिन्न मिनिस्ट्री में जो है कि उनको भेजा जाता है। तो ये जो है कैडर ओवरऑल कैडर है, हर डिपार्टमेंट में आपको जा सकते हैं। ये कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स जो है का पूरा जो कैडर आता है, ये पूरा हर डिपार्टमेंट में इसका काम ही अकाउंटिंग्स देखना, हर मिनिस्ट्री में इसका हर चीज को देखना, समझना कहाँ क्या है नहीं है, सारा चीज, ठीक है। तो यही था आपका ओवरऑल डिपार्टमेंट से जुड़ा Promotion वगैरह सारा चीज़। और facilities में आपको जो है कि क्वार्टर्स वगैरह मिल ही जाते हैं, सीजीएचएस फैसिलिटी यहाँ भी मिल जाएगी। उसके बाद एलटीसी वगैरह जर्नी वगैरह करने के लिए वो सब भी आपको इसमें मिल ही जाता है सारा कुछ, ठीक है। तो आपको मतलब ये डिपार्टमेंट मेरे हिसाब से पर्सनली बहुत ज़बरदस्त डिपार्टमेंट है, जिसको हम रिकमेंड कर सकते हैं कि हाँ ये डिपार्टमेंट अगर लोगों को मिला है तो बहुत कम समय में आप देखिएगा जब आप ज्वाइन कीजिएगा आप बहुत अच्छा करेंगे। लेकिन हाँ उसके लिए आपको थोड़ा पढ़ते लिखते रहना पड़ेगा। ये नहीं कि जॉब लग गया अरे छोड़ो यार अब कौन पढ़ता है, नहीं, आपको कंटिन्यू जो है कि रेगुलर आपको पढ़ना पड़ेगा, पढ़ते रहिएगा और पढ़ने के साथ साथ एग्जाम्स की भी जरूर तैयारी कीजिएगा, इतना हम आपको सलाह जरूर देंगे, तभी जाके आप जो है कि आगे कुछ कर पाए। नहीं तो आप जब चले गए तो वहाँ लगे अरे अब क्या, अब तो जॉब आ गई, अब हम क्या करें। तो ये ध्यान बिल्कुल मत रखिएगा, बिल्कुल मन से इसको निकाल के आप लोग जब पढ़ाई जब तक कीजिएगा नहीं तब तक आप डिपार्टमेंट एग्जाम भी नहीं निकाल सकते, ये भी जान लीजिए। और बाकी बहुत लोग पूछते हैं डिपार्टमेंटल एग्जाम का क्या कोर्स है, वो आप जब डिपार्टमेंट में जाइएगा आपको मिल जाएगा भाई, अभी क्यों परेशान हो रहे, पहले ज्वाइन तो कर लीजिए, आप लोग ज्वाइन कीजिए, वहाँ सब कुछ मिल जाएगा, उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, आप लोग से रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फिर से तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching and best of luck.